फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बहुत ही एक वाइटल टॉपिक के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे, वो है सॉफ्ट फूड का देने का तरीका या देने का टाइम। क्योंकि आज के टाइम पे इतना कन्फ्यूजन है सॉफ्ट फूड के बारे में, ज़्यादातर देख रही हूँ मैं जो आप लोगों के फ़ोन कॉल्स जो आता है, दादा इस टाइम पे मैंने छुट्टी होता है क्या, इस टाइम पे मैं सॉफ्ट फूड दे सकता हूँ, दादा आज मैंने ये सॉफ्ट फूड दिया तो इससे क्या ठीक है। देखिए, ठीक और ठीक नहीं है, इसके पीछे मेन चीज़ है आपका Birds का भीतर न्यूट्रिशन किया जा रहा है, उसी के ऊपर उस सब कुछ निर्भर है, जिसके लिए मानो या ना मानो अब लोग उसको प्रस्तुत कर रहे हो, वो है ब्रीड पाना। ब्रीड मेडिसिन से नहीं, ब्रीड इतना ख्याल रखिए, जो मेरे वीडियो देखते हो उसी के लिए एक सलाह है। सलाह मानो कुछ एक मान लीजिए एक फ्रेंड रिक्वेस्ट कर, मतलब कुछ भी एडवाइस मानो, कुछ भी मानो, लेकिन ध्यान में ये बिठा लेना, आपको दुनिया का कोई भी कितना भी बड़ा ब्रीडर या कितना भी बड़ा ट्रेडर हो या कोई भी कुछ भी बोले, सॉफ्ट फूड का कोई सेकंड ऑप्शन नहीं है जो आपको प्रोवाइड सही तरीके से करना चाहिए, सही टाइमिंग से, सही सब कुछ, तभी जाके एक चीज़ें शुरू होता है और एक न्यूट्रिशन बॉडी में एब्जॉर्बेशन चालू होता है। देखिएगा, मेरा बहुत सारे सॉफ्ट फूड का इस चैनल पे वीडियो है, कैसे मैं सॉफ्ट फूड प्रोवाइड करता हूँ, किस दिनों क्या सॉफ्ट फूड, ये सारे चीज़। और एक रिक्वेस्ट आया है, मैं इन दिनों कुछ अपने तबीयत के कारण बिजी था और कामकाज भी था, तभी जाके, क्योंकि कौन सा पूरा नहीं वीडियो बनाऊंगा हम, लेकिन कुछ इन्फॉर्मेशन ज़रूर शेयर करूंगा जो कौन सा मतलब वेजिटेबल्स में क्या विटामिन्स आपको मिलेगा या कौन सा न्यूट्रिशन मिलता है जो आपके Birds के लिए हेल्दी है। देखिए, सॉफ्ट फूड का देने का तरीका, सॉरी जो टाइमिंग है वो है सुबह के टाइम, मतलब सनराइज़ और सनसेट के बीच में, मतलब आप चार बजे सॉफ्ट फूड मत दे देना। बहुत लोग ऐसे फ़ोन कॉल्स आते थे, तो मेरा छुट्टी होते होते चार बज जाता है, तब जाके मैं सॉफ्ट फूड देता हूँ और सीड्स देता हूँ आठ बजे, मतलब छः सात बजे। तो अगर आपका बाहर सारा दिन खाने से ही बीत जाएगा तो आप रेस्ट कब लेंगे, क्योंकि ये सारे चीज़ आपको कोई नहीं बताएगा, ये सच्चाई है। हर कोई अपने मतलब चीज़ों को लेके बिज़ी है। मैं कोशिश करता हूँ जो आप लोगों के सामने जो सच है वो सामने लेकर आऊँ, जो आप लोगों का भी बाहर जो इतना प्रॉब्लम में है वो भी प्लेफुल जिए अपनी ज़िंदगी, और अच्छा खासा आपका भी मन में संतुष्ट हो, संतुष्टि आए, जो मेरे घर में भी अच्छा खासा ब्रीड मिल रहा है। पहले तो है ब्रीड का तो बात ही छोड़िए, पहले Birds को सही खाना पीना और सही टाइमिंग से और सही रेस्ट देना सीखिए, तभी जाके आपका ब्रीडिंग प्रोसेस अपने आप, उसके लिए आपको कोई भी माथापैची करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा। हाँ, ब्रीडिंग कोई मतलब छोटे बच्चों का खेल नहीं है जो हम लोग मतलब जो हम लोग समझते हैं, जो एक मटकी मटकी या बॉक्स लगा दिया और किसी ने बोला था ये मेडिसिन विटामिन कैल्शियम एकदम एक साथ, इतने सारे कॉम्प्लिकेशन है ब्रीडिंग का। अगर एक बार शुरू होता शुरू हो जाए मतलब मेरे पास तो कॉल आता है इसलिए बोल रहा हूँ, बड़े बड़े ब्रीडर दम तोड़ देते हैं, जब मतलब क्या है स्ट्रेस में चले जाते हैं, क्या करूँ, पहले पिछले साल इतना अच्छा रिजल्ट, इस साल क्यों रिजल्ट अच्छा नहीं है। और इसी को ही सॉटी मतलब सही करना मेरा काम है, क्योंकि मेन मानो और ना मानो ये आपके ऊपर है, लेकिन मेन जो चीज़ है आपका टाइमिंग, आपका देने का तरीका, आप कैसे बैलेंस कर रहे हो, यह सारी चीज़ के ऊपर, और आपका Birds कितना टाइम के लिए रेस्ट में जा रहे हैं, क्योंकि सॉफ्ट फूड के साथ नींद के भी सख्त ज़रूरत है। मैं सीड्स को इतना गंभीर रूप से नहीं देखता हूँ <clears throat> क्योंकि सीड्स के भी भीतर न्यूट्रिशन है, लेकिन जितना एक सॉफ्ट फूड में न्यूट्रिशन है, ये साइंस का बात बोल रही हूँ, मेरा मन गढ़न कोई कहानी आपको सुना नहीं रही हूँ जो आपका टाइम बर्बाद हो या मेरा भी खुद का टाइम बनाने के लिए बर्बाद हो। सुबह आप जैसे मेरा सॉफ्ट फूड देने का टाइमिंग जो है, फर्स्ट सॉफ्ट फूड जो है वो है साढ़े छः बजे के बीच में, छः से साढ़े छः बजे सुबह के बीच में। ये आप मोटा मोटी एडजस्ट करके सात साढ़े सात करो। फिर सेकेंड भी मतलब सेकेंड सॉफ्ट फूड के बीच में मैं नीम और तुलसी पत्ता को प्रोवाइड करता हूँ, और बहुत ही मतलब मेरे Birds उसके लिए मेरे दोनों सेटअप में बार वेट करते हैं जो कब मैं दूँ। उसका भी, भी मैंने वीडियो दिखाया जो कैसे Birds सॉफ्ट मतलब तुलसी और नीम के लिए वेट करते हैं केज के सामने, मतलब गेट के सामने आके, क्योंकि वो लोग जान चुके हैं जो हम साफ़ सफाई करके फर्स्ट सॉफ्ट फूड देने के बाद साफ़ सफाई करने के बाद एक पैकेट लेकर आता हूँ और उसी टाइम वो लोग सामने चले आते हैं। विश्वास नहीं होगा तो फिर शूट करके आप लोगों को दिखा दूंगा कल। मतलब ये वीडियो हम मंडे रात में शूट कर रहे हैं तो ये आप लोग आज देख रहे हो तो इसीलिए बोल रही हूँ दिखा दूंगा हाथ में फ़ोन लेके। सेकेंड सॉफ्ट फूड आप मान लीजिए मोटा मोटी फर्स्ट सॉफ्ट फूड और सेकेंड सॉफ्ट फूड के बीच में मिनिमम दो सॉरी डेढ़ से दो घंटा गैप ज़रूर मेंटेन कीजिए, क्योंकि जो खाना वो खाएगा प्रोसेस जो होगा क्रॉप क्रॉप के भीतर आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि Birds का दो पेट होता है, एक गिजार्ड बोलता है एक जो कुछ भी है अभी वो छोड़िए, मतलब दो पेट होता है इतना जान लीजिए। हम लोगों का जैसे एक पेट होता है, Birds का दो पेट होता है, उसके बाद लीवर, इंटेस्टाइन, पैंक्रियास, बहुत सारी चीज़ें हैं जो सिस्टमेटिकली चलना चाहिए और चलते भी है। वो बात अलग है जो आपका Birds का इंडाइजेशन प्रॉब्लम है तो ये प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम वो अलग है। मैं सिर्फ फोकस कर रही हूँ सॉफ्ट फूड, मतलब वो खाना खाया, इंटैक्ट किया, कंज्यूम किया खाने को, देन उसको रेस्ट देना चाहिए। क्या रेस्ट? खाना जो क्रॉप में पहुंचा आहिस्ता आहिस्ता वो रिलीज़ हो, वो डाइजेस्ट कर पाए। फिर मेरा जैसे मान लीजिए छः साढ़े छः बजे अगर साढ़े छः बजे तो आठ बजे मैं रिलीज़ कर, मतलब इतना ही सॉफ्ट फूड देता हूँ, चाहे बच्चा हो नहीं, मतलब उसका कैलकुलेशन मेरा वाइफ करते हैं कि किसको कितना सॉफ्ट फूड देना है। दोनों सेटअप में ये एकदम मेरे हाथ पे नहीं है, उसके हाथ में है, मतलब एक प्रैक्टिस हो जाता है ना, तो इसीलिए <coughs> ऐसे पर मतलब quantity प्रोवाइड किया जाता है। क्वालिटी तो कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता है, quantity जो डेढ़ घंटा के भीतर वो ख़त्म कर दिले, फिर उसको साफ सफाई में कर देता हूँ। निकलने के बाद मान लीजिए आठ बजे निकाला, मैं पौने नौ बजे तुलसी और नीम को प्रोवाइड करता हूँ। तुलसी तो हर थ्री सिक्सटी फाइव डेज चलता है, नीम एक दिन गैप गैप दे के चलता है, वो भी quantity के अनुसार जो उसके शरीर में जाके नुकसान ना करे, हेल्प करे। फिर उसको निकल मान लीजिए दस ले लीजिए, दस मतलब दस ए एम मैं साढ़े दस बजे सेकेंड सॉफ्ट फूड प्रोवाइड करता हूँ। सप्ताह में सिर्फ एक दिन गैप देता हूँ, जो सॉफ्ट फूड मतलब फर्स्ट सॉफ्ट फूड देने के बाद साढ़े सात दस बजे मैं सीड्स प्रोवाइड कर देता हूँ। उस दिन कोई सॉफ्ट फूड सेकेंड टाइम नहीं देता हूँ, क्योंकि मैंने एक बार बोला था, एक बार नहीं एकाधिक बार बोला, सॉफ्ट फूड जो मतलब एक सप्ताह में एक दिन शरीर को हल्का फुल्का खाना देना चाहिए कि इससे हीलिंग पावर बोलिए या लीवर और इंटेस्टाइन का काम करने का क्षमता और बढ़ जाते हैं, क्योंकि वो हल्का फुल्का खाना उसको मिल रहा है, ज़्यादा उसको काम काज नहीं कर पा रहे, उसको रेस्ट मिल रहा है, तो सेकेंड टाइम में, सेकेंड डे में वो अपने काम काज में फिर चालू हो जाएंगे। मतलब लीवर और इंटेस्टाइन ये भी एक साइंस है, जैसे हम लोग उपवास करते हैं उसका एक लॉजिक है, ये साइंटिफिक लॉजिक यही है कि शरीर को थोड़ा सा विश्राम देना। थर्ड, जब हम सॉफ्ट फूड ख़त्म हो गया, साढ़े दस बजे मान लीजिए दिया या दस बजे, उसका टाइमिंग उसी के मतलब शुरू से अगर इधर उधर हो तो उसी की मतलब टाइमिंग के अनुसार ड्यूरेशन को गैप दे के दे के चल रहा है। दस से साढ़े दस वो उठा देता हूँ बारह बजे, फिर बारह बजे के बाद जो कुछ भी मतलब साफ़ सफाई करके सिर्फ एक बजे सीड्स प्रोवाइड किया दिया जाता है। वो मोटा मोटी साढ़े चार के बीच में मैं उठा लेता हूँ, साफ़ सफाई करके जिस घर में बेबी है उसको दाना पानी, फ्रेश पानी प्रोवाइड करके मेरा सेटअप सिक्स फिफ्टीन टू साढ़े पाँच बजे पूरा शट डाउन हो जाता है। मतलब Birds पूरा रेस्ट में चले जाता है, फिर ओपन होता है छः बजे, मतलब नेक्स्ट दिन छः ए एम। क्योंकि सॉफ्ट फूड या नेचुरल पानी कोई भी हो, सनराइज और सनसेट के बीच में प्रोवाइड कीजिए। रात में अगर कुछ खाना प्रोवाइड कर भी रहे हो, वो भी हल्का फुल्का खाना, उसको बोल सकते हो सीड्स आप प्रोवाइड कर सकते हो। क्योंकि यही प्रॉब्लम हम लोगों का खाने का कोई नियम नहीं है, को जो कुछ भी जो जिसको जो लगे उसी के हिसाब से आगे बढ़ रहे हैं। और आज के डेट में देखिए आपका Birds का इतना तकलीफ है, मैं मतलब मैं खुद सो कभी-कभी खुद बैठ के सोचता हूँ जो एक Birds इतना प्रॉब्लम कैसे हो सकता है।
उसका एक दो लॉजिक है। एक, आपका Birds का रेस्ट टाइम सही नहीं है, आप प्रॉपर रेस्ट नहीं देना, मतलब देना नहीं जानते हो या दे नहीं सक मतलब दे नहीं सकते हो। आपका जो सेटअप का नियम है वो एक मतलब नियम बन चुका है। और एक है आपका सॉफ्ट फूड का जो तरीका है देने का, उसको भी जो बैलेंस डाइट मेंटेन होना चाहिए, जो गैपिंग होना चाहिए, उसको भी स्टेबल करना पड़ेगा। तो ये सारे चीज़ों में ज़्यादा फोकस कीजिए फ्रेंड्स। सॉफ्ट फूड देने का तरीका एक अलग होना चाहिए, क्योंकि सॉफ्ट फूड अगर टाइमिंग से दे रहे हो और सही डाइजेस्ट कर पा रहे हैं तो आपका Birds का प्रॉब्लम कभी नहीं आएगा। और मैं बार बार बोल रही हूँ, जो बात ब्रीड पे ले जा रहे हो, ये जो आप लोगों का बीच बीच में मेरे सेटअप पे मैं खुशकिस्मत हूँ जो ये सारे चीज़ मैंने स्टडी किया, जाना, प्रैक्टिकल किया, तभी जाके आज के सेटअप में मेरे दोनों सेटअप में लव Birds का या कॉकाटेल कोनू जो कुछ भी मेरे पास Birds है, एकदम प्लेफुल ज़िंदगी जी रहे हैं, खेल कूद में बिजी रहते हैं। जैसे कल का जो वीडियो देखा दिखा है, मतलब आप लोगों के साथ शेयर किया, आप लोगों को इतना इंटरेस्ट नहीं लगा जितना सॉफ्ट फूड के। देखिए ये डिपेंड ऑन आप, क्योंकि ये सारे चीज़ कोई भी चैनल पे दिखाया नहीं जाता या बोला नहीं जाता है, सिर्फ बोला जाता है ये इस प्यार से ये करो, ये इतना इनकम होगा, मैंने आज ये सॉफ्ट फूड दिया, ये मतलब इतना वैरायटीज़ में हम लोग खो चुके हैं खुद को। इसीलिए जो जेन्युइन है कि Birds का मेंटल भी डिसऑर्डर होता है, गिने चुने लोग देखते हैं, जो सचमुच सीखना जानते हैं मतलब या सीखना चाहते हैं वही लोग ले देखना है। देखिए सच बोलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मैंने स्टडी करता रहता हूँ जो कौन सा वीडियो में ज़्यादा आप लोग फोकस कर रहे हो। मैं देखा जो कोई मेडिसिन के बारे में बोल रही हूँ आप लोग ज़्यादा फोकस कर रहे हो, अब सॉफ्ट फूड के बारे में थोड़ा सा कुछ दिखा दिया आप लोग ज़्यादा फोकस कर रहे हो, मतलब दादा ने ये दिया ये हमको भी, पहले तो Birds को हैबिट करवाइए। ज़्यादातर Birds का जो जहाँ पे लेकर आ रही हूँ तो कहते हैबिट ही नहीं है, तो सॉफ्ट फूड के आपके घर में आके खास मतलब क्या खाएगा वो, वो तो सिर्फ सीड्स के बारे में उसको छोटे उम्र से उसको प्रैक्टिस किया गया है, या सॉफ्ट फूड के बारे में जानो तो चाना, तो ऐसे नहीं चलेगा। अगर सचमुच अपने Birds को प्यार करते हो तो खाने पीने में ध्यान दीजिए, खाने को गैपिंग में ध्यान दीजिए, खाना सही टाइमिंग में प्रोवाइड कीजिए और सही रेस्ट दीजिए। देखिएगा आपका पूरा ज़िंदगी बदल जाएगा, मतलब आपका Birds का पूरा ज़िंदगी बदल जाएगा। मान के देखिए, जो लोग आज तक मान चुके हैं उसका ज़िंदगी ऑलरेडी बदल चुके हैं, और अभी भी आप सोच रहे हो, जो कन्फ्यूजन में हो, जो santanu birds care चैनल में सही बोला या ये चैनल ने सही बोला, तो आप सारा ज़िंदगी कन्फ्यूजन में ही जियोगे। ये मेरे हाथ, आप पूछते रहोगे दादा ये हुआ है कौन सा मेडिसिन दूँ दादा, उसके दो दिन बाद दादा मेरे Birds को ये हुआ है कौन सा मेडिसिन, और मैं आप पूछते रहोगे मैं बताता रहूँगा, ऐसे ही आपका सेटअप चलते रहेंगे, कभी प्लेफुल ज़िंदगी अपने Birds जिएगा नहीं। तो चलिए आज रखता हूँ, आज इतना ही, नमस्कार।